Hey everyone, welcome to PC build series. PC build series में हम आपको आपके बजट और category के हिसाब से पीसी के कंपोनेंट्स, सही कंपोनेंट्स रेकमेंड करते हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपको रेकमेंड करने वाले हैं PC components for video editors. तो अगर आप Premiere Pro, Filmora, DaVinci Resolve, After Effects जैसे सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो और एक पीसी ढूंढ रहे हो अपने लिए, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो यहाँ पे हमने इसमें तीन category ली है, लो एंड, मिड रेंज और हाई रेंज, जिसमें मैं आपको कुछ अपग्रेड्स भी सजेस्ट करूंगा आपके अगर बीच का बजट है तो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लो एंड बजट वाले पीसी की। तो यहाँ पे जो मैं सीपीयू आपको रेकमेंड करूंगा वो है Intel i three twelve one hundred F. Yes, ये सीपीयू नए जनरेशन का नहीं है, आप फोर्टीन वन हंड्रेड एफ भी आ रहा है, बट ये बजट में मतलब आठ हज़ार आठ सौ के प्राइस में अभी ये मिल रहा है और वो बजट में इससे बेस्ट सीपीयू आपको नहीं मिलेगा। और ये प्रोसेसर स्टिल केपेबल है टेन एटी पी लेवल की editing कराने के लिए, तो आप इसे ज़रूर सिलेक्ट कर सकते हो अगर आपका बजट काफ़ी ज़्यादा कम है तो। इसके लिए आप ले सकते हो एच सिक्स टेन मदरबोर्ड, जो कि आपको अराउंड साढ़े छः हज़ार तक मिल जाता है एम एस आई की तरफ से। तो आजकल का नए ज़माने के नए सॉफ्टवेयर्स में आपको जी पी यू की भी ज़रूरत होती है editing में, specially for After Effects and DaVinci Resolve जैसे editing सॉफ्टवेयर्स को बहुत ही हाई एंड जी पी यू की ज़रूरत नहीं है, बट येस जी पी यू होना आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पे आप जा सकते हो एनवीडिया जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टी के साथ। आपका बजट और भी बहुत ज़्यादा टाइट है तो आप टेन थर्टी भी ले सकते हो, स्टिल चलेगा वो, बट सिक्सटीन फिफ्टी रहेगा तो बेटर रहेगा if you are using DaVinci Resolve और after effects. रैम आपको लेनी है आठ जी बी की दो स्टिक, यानी कि सोलह G B. Last P C build series में मैंने आठ जी बी रिकमेंड किया था अगर बजट कम है, बट आपको मैं बोल रहा हूँ रैम बहुत सस्ते हो गए हैं, आपको सोलह जी बी तो ले ही के रखना है, फ्यूचर प्रूफ भी वो रहेगा। स्टोरेज आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। अगर, अगर आप Video Editing करते हो प्रोफेशनली, क्लाइंट्स के लिए करते हो तो आपको शायद ज़्यादा स्टोरेज लगेगा, बट अगर आपको थोड़े स्टोरेज चाहिए अपने लिए एडिट करते हो तो पाँच सौ जी बी का मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूँ एस एस डी। आपको हार्ड डिस्क नहीं लेना है, एस एस डी ही लेना है, नया ज़माना है। फिर आपको पी एस यू सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा आप ये कूलर मास्टर के फोर फिफ्टी वॉट के साथ जा सकते हो, बहुत ही केपेबल पावर सप्लाई है। बात करते हैं कैबिनेट की, ये भी आपकी पर्सनल चॉइस है, आपको ब्लैक लेना है, वाइट लेना है, गोल्डन लेना है, बट मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा चिपट्रॉनिक्स टाइटन एक्स। ये मुझे अच्छे बजट में अच्छा कैबिनेट लगा तो आप इसे सिलेक्ट कर सकते हो। और अगर आप थोड़ा बजट पुश कर सकते हो तो मैं सजेस्ट करूँगा आई थ्री ट्वेल्व जेन की जगह पे आप आई फाइव ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ लें, वो ज़्यादा केपेबल सी पी यू है। अगर बजट आप चार हज़ार तक और बढ़ा सकते हो तो ज़रूर आप उस पीसी के साथ जा सकते हो। तो दोस्तों बहुत सारे लोग का ये सवाल आता है कि आपने कंपोनेंट्स रेकमेंड तो कर दिया बट उसे खरीदना कहाँ से है, जो कि बहुत जेन्युइन है। मतलब आप अमेजोन से कुछ मंगा भी रहे हो तो अमेजोन से सारी चीज़ें एक साथ तो आएंगी नहीं, थोड़े थोड़े दिन में आएंगी, और आपको अगर बिल्ड करने नहीं आता तो एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और मैं जानता हूँ मोस्ट ऑफ द लोग ऐसे हैं जो कि खुद से बिल्ड नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उसमें बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है आई टी गैजेट्स ऑनलाइन। ये एक पीसी कंपोनेंट्स का स्टोर है जहाँ पे आप ऑनलाइन पीसी ऑर्डर कर सकते हो। यहाँ पे मैं जो भी कंपोनेंट्स आपको रेकमेंड कर रहा हूँ सारे ही कंपोनेंट्स अवेलेबल मिल जाएंगे और आप इनसे पीसी पूरा का पूरा बनवा के भी ले सकते हो। और मैंने उनसे पर्सनली बात की है और जो भी कंपोनेंट्स मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूँ वो सारे लिस्ट करवाए उनसे, तो आप डायरेक्टली बने बनाए पीसी ऑर्डर कर सकते हो जो भी मैं आपको अभी रेकमेंड कर रहा हूँ। और इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप अपने कंपोनेंट्स को कस्टमाइज भी कर सकते हो।
मतलब अगर आपको रैम थोड़ी ज़्यादा चाहिए या फिर स्टोरेज बहुत ज़्यादा चाहिए, क्योंकि जनरली मैंने स्टोरेज पाँच सौ जी बी और वन टी बी तक ही बताई है आपको, तो आप यहाँ पे to T B four T B अपने अकॉर्डिंग स्टोरेज ऑर्डर कर सकते हो। समझ लो जो कैबिनेट है आपको अपने हिसाब से चाहिए तो जो भी अवेलेबल ऑप्शन है वो आपको बता देंगे, आप उनसे डायरेक्टली कंसल्ट कर सकते हो। उनके व्हाट्सएप चैट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ जाके इंक्वायर कर सकते हो जो भी आपको कॉम्पोनेंट, जो भी पीसी आपको बनवाना है। और ये वीडियो उनके द्वारा स्पॉन्सर्ड है, तो हमारे ऑडियंस के लिए एक स्पेशल कूपन कोड भी है जिसका यूज़ करके आप लोग डिस्काउंट पा सकते हो। तो कूपन कोड और उनके व्हाट्सएप लिंक, जो भी डिटेल्स है, सारे ही डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप ज़रूर एक बार चेक कर लें। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे Mid Range PC की। तो मैक्सिमम लोग मैं जानता हूँ Mid Range PC ही बनाते हैं फॉर Video Editing. तो ये जो भी कंपोनेंट्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ इन्हें आप ध्यान से सुनें। इस पीसी में जो सीपीयू आप सिलेक्ट करोगे वो होगा Intel i five thirteen four hundred F। ये पर्सनली मैं खुद यूज़ करता हूँ और इसमें मैं Video Editing करता हूँ, बहुत ही केपेबल सीपीयू है। बट मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगा इस सीपीयू के साथ आप एक कूलर भी ले लें। तो कूलर मैं आपको सजेस्ट करूँगा जो कि मैं खुद यूज़ करता हूँ वो होगा डीप कूल ए के फोर हंड्रेड। और यहाँ पे आपको मदरबोर्ड लेना होगा बी सेवन सिक्सटी सीरीज का, आप सिक्स सिक्सटी भी ले सकते हो अगर आपका बजट कम है तो, क्योंकि उसमें थर्टीन और ट्वेल्व दोनों ही सीरीज चल जाते हैं। मेक श्योर करना वो नेक्स्ट जेन रेडी हो, तो आप M S I B seven sixty M के साथ जा सकते हो। तो अब बात आती है जी पी यू की। जैसे कि मैंने पहले कहा कि आजकल के सॉफ्टवेयर में जी पी यू भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो यहाँ पे आप जा सकते हो R T X thirty fifty के साथ, जो कि आपको अराउंड बाईस हज़ार तक मिल जाता है। बट अगर आपका बजट काफ़ी टाइट है तो आप सिक्सटीन सिक्सटी के साथ भी जा सकते हो, आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, स्पेशली प्रीमियर प्रो में बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं होने वाला है आपको, तो आप सिक्सटीन सिक्सटी इवन सिक्सटीन फिफ्टी के साथ भी जा सकते हो। रैम यहाँ पे मैं आपको सेम सजेस्ट करूँगा सिक्सटीन जी बी। आप चाहो तो थर्टी टू जी बी भी यूज़ कर सकते हो। मैं पर्सनल अपने पीसी में थर्टी टू जी बी यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि कभी-कभी आफ्टर इफेक्ट्स में बहुत ज़्यादा रैम डिमांडिंग हो जाता है वो। तो आप जो सबसे पहली चीज़ अगर आप अपग्रेड करोगे आफ्टर इफेक्ट्स के लिए तो मैं सजेस्ट करूँगा वो होगी रैम। स्टोरेज जैसा कि मैंने पहले कहा आप अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हो, बट मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करता हूँ आप जा सकते हो पाँच सौ G B S S D के साथ या फिर one T B S S D के साथ। एस एस डी लेना मस्ट है, आपको हार्ड ड्राइव लेनी ही नहीं है क्योंकि ये है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे अब एस एस डी भी सस्ते हो गए हैं, तो आपको हार्ड ड्राइव की तरफ देखना भी नहीं। पी एस यू आपको लेना है फाइव फिफ्टी वॉट का, तो मैं आपको यहाँ पे रेकमेंड करूंगा कूलर मास्टर फाइव फिफ्टी वॉट का पी एस यू। तो अब बात करते हैं कैबिनेट की, ये भी आपकी पर्सनल चॉइस है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा एंटेक ए एक्स ट्वेंटी आर जी बी, ये कैबिनेट मुझे काफ़ी सही लगा। अब बात करेंगे हाई एंड editing PC के लिए, जिन लोग को बजट बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है बट उनको अच्छे से फोर के editing करनी है और कोई भी दिक्कत नहीं सहनी है, तो आप इस पीसी के साथ जा सकते हो। इस बिल्ड में आपको एकदम लेटेस्ट सीपीयू में आपको रेकमेंड करूंगा इंटेल का फोर्टीन जेन का आई सेवन, मतलब आई सेवन फोर्टीन सेवन हंड्रेड के एफ। बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि के एफ क्यों लेते हो आप, हर टाइम पे एफ क्यों सजेस्ट करते हो, क्योंकि हम यहाँ पे डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो हमें वो इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है, तो हम इसके लिए एफ सीरीज़ वाला प्रोसेसर ही सिलेक्ट करते हैं, वो के हो या फिर नॉन के हो। और इसके लिए आपको चाहिए एक अच्छा सा कूलर, तो कूलर मैं आपको रेकमेंड करूंगा deep cool L S seven twenty S E. और मदरबोर्ड में आपको इस बिल्ड के लिए रेकमेंड करूंगा M S I pro Z seven ninety. D D R four के साथ भी आप जा सकते हैं, डी डी आर फाइव में आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ कि आपका कोई बजट का ज़्यादा इशू नहीं है, तो आप फ्यूचर प्रूफ के बारे में सोच के पीसी बनाएं तो आपके लिए वो बेटर इन्वेस्टमेंट होगा। तो अब बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की, तो हमें जीपीयू कौन सा लेना है इस बिल्ड में। तो इस बिल्ड में हम जीपीयू लेने वाले हैं R T X forty sixty T I. ये ग्राफिक कार्ड भी काफ़ी केपेबल ग्राफिक कार्ड है, आप इसे भी यूज़ कर सकते हो for any editing software. S S D मैं आपको सजेस्ट करूँगा एक टी बी की एन वी एम ई, आप उसके अकॉर्डिंग अपने काम के अकॉर्डिंग दो टी बी, चार टी बी जितना भी आपको ज़रूरत है आप अपने हिसाब से स्टोरेज ऐड कर सकते हो। पावर सप्लाई यूनिट यानी कि पी एस यू जो हम यहाँ पे सजेस्ट कर रहे हैं वो है डीप कूल का गोल्ड रेटेड 850 वॉट का पावर सप्लाई। तो अब बात आती है कैबिनेट की, जिसमें मुझे एक बहुत प्यारा सा कैबिनेट दिखा, वो भी सिर्फ साढ़े पाँच हज़ार में, जो कि है थर्मल टेक एस टू हंड्रेड। इसके साथ भी जा सकते हो आप, बहुत ही प्यारा कैबिनेट है, ज़रूर आप इसे एक बार चेक कर लेना। जो भी कंपोनेंट्स मैं आपको बता रहा हूँ सारे के लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लेना। अगेन मैं आपको रिमाइंड करता हूँ कि जो भी कंपोनेंट्स मैंने सजेस्ट किए हैं वो ITGO के वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से बाय कर सकते हो, तो उनकी वेबसाइट चेक करना ना भूलें। तो अगर आप वी एफ एक्स में इंटरेस्टेड हो तो उसका भी वीडियो जल्दी आने वाला है, और अगर आप गेमिंग और स्ट्रीमिंग में इंटरेस्टेड हो तो उसका वीडियो भी आ ही रहा है। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।